कुछ खिलाओ बहुत बढ़िया चलो कोकिज से शुरू करते हैं इजी पीजी ठीक है बेटा मैं कुछ भी वादा नहीं कर सकती लेकिन मैं कोशिश करूँगी यह बनाते कैसे हैं यह सर्की किसलिए है इसके जर्वत नहीं है यह होई ना बात बेटा इस आटे ने तुम्हारा क्या विगा रहा है देखो यहाँ यह कैसे करते हैं आराम से इसे बेलो फिर इस कटर से कुकी काटो और बेकिंग शिट पर लगाओ आवन में यह डालो और अब कुकीस का इंजार करो मुझसे यह नहीं होगा ओ आईडिया कुकीस गोल होते हैं है ना तो बस आटा से एक सरकल काट सकते हैं और हो गया और सबसे मानपूर चीज है स्कीटल्स मुझे खुद ऐसी कुकीस खाने में कोई दिक्कत नहीं होगी तुमने अच्छा काम किया बेटा और मेरी कुकीस कैसी है हमेशा की तरह एक दम कमाल के मुझे कुछ कहना ही नहीं है ये रहे मेरे कुकीस ये एक असली मास्टर पीस है दिखाई दे रहा है कि एक मास्टर ने ये बनाया है जरा देखो कि मैंने कितना शानदार जिंजर ब्रेड हाउस बनाया है बैसे आईगया के लिए धन्यवाद मैं चाट को स्कीटल से सजाऊंगी और आखरी ट्रच पाउडर शूगर और मेरा घर अब स्नो से ढग गया है मुझे अपनी आखों पर विश्वास नहीं हो रहा है बेटा, तुम्हारे कुकीज ओ, ओ, हरे यहां तो आग लग गई है मुझे तुरन कुकीज निकालना होगा शाहिद इसे अभी भी बचाय जा सकता है आउच ओ, नहीं अब इसका कुछ नहीं होगा ये कुकी मुझे नहीं लगता किसे खा सकते है ठीक है, हमारे पास और यहां क्या है वहाँ, वहाँ, जिंजर प्रिट हाउस कितना सुन्दर है और इतना स्वादिस्ट मुझे ये बहुत पसंद आया मुझे लगता है घर जित गया है हाँ, मुझे पता था यहीं होगा मैं एक प्रोफेशनल हूँ और अब मुझे एक बर्गर चाहिए और जल्दी से मैं यह कर सकती हूँ अलाकि शायद नहीं क्या, यह पीसा हुआ मीट है मुझे पता है इस मीट के बदले मैं एक स्वादिस सा चौकलिट पेश्ट का इस्तेमाल कर सकती हूँ हाँ, यह बहुत बढ़िया निकला अच्छा है दूसरा कैसे कर रहे है कितने ताज यह बांस लेकिन इसे सेखने की जर्वत है एक अच्छा क्रिस्प एक दम सही होगा अच्छे क्रिस्प के बारे में आप क्या जानती हो दादी एक, दो और बर्गर लगभग तयार है अच्छा? लेकिन बर्गर में सबसे महत्पून चीज रज़दार कटलेट होता है मैं यह कीमा लोंगी धन्यवाद और अब इससे कटलेट बना कर इसे पैन में डालना होगा और थोड़ा इंजार करना होगा बेटा, तुम क्या कर रही हो? शान्त हो जाओ दादी यहां सब कुछ कंट्रोल में है मैंने सिर्फ मार्शमेलो को भूनने और अपने बर्गर में जोडने का फैसला किया है और आप गमी की बारी है उपर से यह जाएगा और इसे जोड से दबाना होगा या थी मेरी रेसिपी कैसा लगा? यह लडाई हो भी क्यो रही है अगर इस बार भी सबसे स्वादिश बर्गर मैं बनाऊंगी जरा इन कटलिट को देखो मैं बैकर्ण भी डालूँगी बहुत ज़्यादा मीट तो कभी नहीं होता है और अब बस सबजियों और चीज के लेर्स को लगाना है मुझे लगता है कि यह लेर बहुत बोरिंग है लेकिन अगर बहुत सारी लेर्स लगाते हैं तो यह एकदम सही रहेगा हाँ, मैं ही जीतूंगी देखो, यह कितना अच्छा लग रहा है हाँ, ओ, नहीं, मैं हारने वाली नहीं हूँ ध्यान से सारे इंग्रेडियन्स लगाती हूँ और अब सॉस इसमें कंजूसी करने की कोई जर्वत नहीं है हम देल से डालते हैं देखो, कितना अच्छा बर्गर बना है थोड़ा और मुझे एक गोल्डन क्रिस बन मिल जाएगा ओ माइ गाड, मुझे ठीक नहीं लग रहा है चलो दादी, देखो मैंने कितना अच्छा किया है ताडा ओ वा, यह साइज देखो एक तीन स्टोरी बर्गर मैंने यह पहले कभी नहीं देखा है यह कितना स्वादिस्थ है एक दम कमाल का अब तो मेरे दोस्त ओ, सब कुछ अलग हो गया ठीक है, क्योंकि एक और बर्गर है यह बहुत स्वादिस्थ लग रहा है तो चलो खा कर देखती हो गमी और न्यूटिरा बढ़िया लेकिन शाफ का बर्गर जीतता है मुवारक हो तुम्हें पता है यह आप सही नहीं है तुम बहुत अच्छा कर रहे हो और अब मैं नगेट्स खाना चाहती हूँ हाँ, यह असान है दादी, उठो देखो, जैनिफर नगेट्स खाना चाहती है ओ, बिल्कुल सबसे पहले पैन में थोड़ा सा तेल डालना होगा ओ, दादी क्या आप मेरे साथ तेल शेयर करेंगी धन्यवाद अचीब है, यह निकल क्यों नहीं रहा है शाय थोड़ा जोर से करना होगा ओ, मैंने फिर से गरबर कर दिया बूखी बात है कि यह स्वादिष्ट होना चाहिए और इसे हमेशा स्वादिष्ट बनाने के लिए मैं प्यार से खाना बनाती हूँ चिकन को काटना होगा और अब एक अंडे को तोड़ कर इसमें चिकन के टुकडे डुबोने होँगे और फिर इन्हें ब्रेट क्रम से ढखना होगा बढ़ियाँ अब मैं इसे फ्राई कर सकती हूँ यह बहुत स्वादिष दिख रहा है और चाहा खुश्बू है क्या तुम इसे खाना नहीं चाहती शेफ? बिल्कुल नहीं, मुझे वो नहीं खाना है मेरे नगेट्स एकदम हाई क्लास होंगे सोने के टुकरों की तरह दिखेंगे और हाँ, प्रेजिंटेशन भी एक कला है यह शानदार होना चाहिए मुझे पता है, जब खाना पकाने का मन ना हो तो रेडिमिट ले सकते हैं मैं नगेट्स को चीज में लपेटूंगी और फिर मैं चीटोस से सबसे स्वादिश्ट ब्रेड ट्रम बनाऊंगी इसके लिए मैं इस पैक को अच्छे से कूट दूंगी बेटा, आराम से, इतना नहीं लगता है यह काम कर गया है देखती हूँ हाँ, बड़िया अब नगेट्स को चीटोस में कवर करके पैन में डालना है मैं पहले से ही जानती हूँ, यह बहुत स्वादिश्ट होगा मैं इसे जैनिफर को देना भी नहीं चाहती मैं लगबग भूल गई कैचप के बिनना नगेट्स कैसे खा सकते हैं? हाँ, अब यह एक दम सही है ओ माई गॉड, यह कितना अच्छा लग रहा है क्या यह सुनारी नगेट्स है? इसका स्वाद काफी साधारन है ठीक है, मैं अगला वाला चक्कर देखती हूँ हाँ, मुझे यह बहुत पसंद आया लेकिन आभी भी कुछ बाकी है लाल, बढ़िया है इसमें चीज भी है यह पक्का विजेता है होरे, मैं जीत गई क्या आपने देखा, आपने देखा, मैं जीत गई यह, क्या तुम सब पीज़ा बना सकते हो, मुझे यह खाना है हाँ, बिल्कुल, मुझे भी खाना है पीज़ा, मैं यह बना सकती हूँ यहाँ टमाटर का पेस्ट चाहिए इसे एक टुक्रे पर थोड़ा डालना है और धीरे से इसे चमत से फैलाना है और अब चीज जितना ज़्यादा चीज, उतना ज़्यादा स्वादिश्ट और पेशक पेपरोनी भी मैं आपको डिस्टरक्ट करना नहीं चाहती लेकिन, देखो मैं एक शैफ हूँ प्लाइंग आटा, आउच यह उड़ा नहीं, परिशान मत हो बेटा यहाँ, यह लो, यह नया टुकरा दो धन्यवाद दादी ओ, मुझे पता है, कोई बोरिंग टेमाटर का पेश नहीं बस मार्शनेलो पेस्ट मैं पूरा चमच भर कर स्कूप लोंगी ऐसी, और इसी पीजा पर लगाती हूँ और हाँ, इस किटल्स तो मैं नहीं भूल सकती इस किटल्स तो हर किसी को पसंद होते हैं इसकी साथ सब कुछ स्वादिस्ट और ज़्यादर रंगिन हो जाता है चलो, यह लगबग तयार है हाँ, मैं देख सकती हूँ कि प्रोफिशनल्स ने नहीं बनाया है मेरा पीज़ा बहुत अनुखा होगा कोई बोरिंग सफेद बेस नहीं मैं इसे और ज़्यादर शांदर बनाने के लिए इसे रंगूंगी तो ज़रा देखो वो क्या कर रही है मैं और भी कर सकती हूँ अब आटे को रोल करती हूँ पीज़ा पर एक बिशेश टमाटर सौस लगाओंगी फिर पीज़ा उतना ही स्वादिष्ट होगा जितना की बड़े बड़े इटैलियन रेस्ट्रूमें होते है मैं ओपर थोड़ा चीज डालूंगी बहुत बढ़िया और अब यह प्रॉन डालने का समय है प्रॉन को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए और इसलिए मैं इस पर मसल्स भी जोड़ूंगी मेरा शानदार डिज तयार है मैं इसकी तारिक सुनने के लिए तयार हूँ खैर यह लगवग हो गया है बस इसे बेक करना बाकी है ओ कितना टाइम लग रहा है मुझे नेंद आ रही है ओ क्या हो गया ओरे आखिरकार हमारे पिज़ा तयार है मैं तयार हूँ बहुत स्वादिश खुश्बू आ रही है अच्छा ही लग रहा है तो देखती हो समने क्या बनाया है यह कितना दिल्चस्प लग रहा है ओ यह क्या है क्या यह मसल्स है और यह प्रॉन भी है मैं यह चकना भी नहीं चाहती पर यह और भी दिल्चस्प लग रहा है क्या यह स्किटल्स है दिखने में तो अच्छा है पर स्वाद ठीक ठाक है ओ लेकिन यह पिज़ा एकदम नॉर्मल दिख रहा है और इसकी महक क्या कमाल का स्वाद है हाँ इसे कहते हैं पिज़ा आप जीतते हो बधाई हो दादी धन्यवाद मैं बहुत खुश हूँ मैं जीत गई मेरा पिज़ा बेतर था यह क्या है मैं चाहती हो कि आप लो मेरे लिए डोनट बनाए यह किया जाएगा यह सबसे डार्ग दोनट होगा मैं अपनी प्यारी पोती के लिए कुछ भी करूंगी मुझे लगता है एक विशेश उपकरन में डोनट बनाना बहुत सुरिधा जनक और तेज है हमें बस वहाँ बैटर डालना होता है ओ हाँ मैं भी ऐसा कर सकती हूँ पर मेरे डोनट्स रंगीन होंगे क्योंकि ऐसा करना बहुत अधिक मज़ेदार होता है ओ तुम्हारे आइडियास भी ना तुम लोग कुछ से कुछ करते रहते हो बेकार देखो असली डोनट्स कैसा होना चाहिए में काले हैं लेकिन में शायद सबसे स्वादिस है काला रंग लाल के साथ सबसे अच्छी से जाता है इसलिए मैं अपनी डोनट्स पर लाल ग्लेज लगाऊंगी और फिर मैं उपर से थोड़ा सफेद जोड़ूंगी तब यह और भी सुन्दर हो जाएगा ठींग, तुम्हे मेरी मदद करनी होगी मेरी लिए अभी एक गहरी कतोरी लाओ मैं उसमें स्ट्रॉबेरी सिरप डालूंगी हाँ, यह ठीक रहेगा फिर मैं इसे सिरिंज में डालूंगी किसलिए? अब तुम खुदी सब देखोगे डादी, क्या आप ट्रिक देखना चाहती है? देखिए, मेरे पास खून की एक पूरी सिरिंज है किसी बूरे हाथ में को इस तरह क्यों डाराती हो? मुझे लगबग दिल का दोरा बढ़ गया था ओ, चलो, यह सिर्फ सिरप है मैं आपकी बोती की खातिरियक कोशिश कर रही हूँ मैं चाहती हूँ कि वरना केबल स्वादिस्ट बल्कि सुन्दर डोनट्स का स्वाद ले हाँ, अगर कोई उन्हें मेरे पास लाता तो मैं पक्का भी होस हो जाती अब मैं तुम्हें दिखाऊंगे कि सामाने डोनट्स कैसे दिखने चाहिए सबसे पहले उन्हें काला बनाने की बिल्कुल जरुवत नहीं है और सुन्दरता के लिए थोड़ा पाउडर चीनी काफी होगा बस, देखो यह कितना सुन्दर हो गया सुन्दर तो मेरे डोनट्स है इसे तो बस देख कर ही मन खुश हो जाता है लेकिन उन्हें और भी मज़ेदार बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा चमकीला स्प्रिंकल्स क्यों न जोड़े हाला कि पहले मुझे इस बेकार जार को खोलना होगा चलो खुलो रेवेका तुमने जार खोला अब तुम खोदी चमकीली दिख रही हो माई ने यह रखता है कि डोनट्स तयार है मारगो एक विनर चुनने का समय है मैंस्डे ने अपने ही अंदाज में डोनट्स बनाया है थोड़ी दरामने दीख रहे हैं लेकिन वास्ता में बहुत साधिस है और सिरप के साथ सिरेंज एक बड़ी आईडिया है दादी, अब मैं आपके डोनट्स खाने जा रही हूँ मैं जूट नहीं बोलूँगी, यह बस ऐसे ही है बहुत साधरल ओ, लेकिन रेबेका के डोनट्स जादा दिलचस्प लग रहे है मुझे आसा है कि उनका स्वाध भी अच्छा होगा चलो, खा कर देखती हूँ यह सबसे स्वाधिस डोनट्स है, जिनि मैंने कभी चखा है बधाई हो बहन, तुम जीत गई धन्यवाद मार्गो, आई लाव यू हाँ, वेंस्डे एक बुढी औरत को ढराना बंद करो इस राउंड में सबको मेरे लेक कॉक्टिल बनाना होगा स्वाधिस और सुन्दर, यह मैं कर सकती हूँ मुझे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है मुझे जीतना है और अगर मुझे जीतना है तो मुझे वैसा कॉक्टिल बनाना होगा जो मार्गो को सबसे ज़्यादा पसंद हो जैसे कि मैं टॉक्सिक वेस्ट कैंडिस से शुरुवात कर सकती हूँ लेकिन मुझे लॉलिपॉप की जरुवत नहीं है मुझे यह कैंडिस लिक्विड रूप में चाहिए या कहूं तो मुझे उन्हें पिंग लाना होगा तैयार यह तैयार हो गया अब कैंडिस किटल जोडने का समय है इसमें कोई शक नहीं है कि इन कैंडिस को हर कोई पसंद करता है लेकिन पहले उन्हें रंग के अनुसार अलग करने की जर्वत है ताकि हमारे रंगीन और स्वादिस्ट कप के बीच खूब सूर्ती से इन्हें रखा जा सके पहले थोड़ा खा लेती हूँ और अब यह स्प्राइट का समय है यह कौक्केल का आधार होगा पर अब इसे अपने हाथों से खोलना लगभगा संबब है मुझे इसके लिए अपने हेर पिन का उप्योग करना होगा ओह यह क्या गिला और मीठा बेचारी रेविका मैं ठीक हूँ मैंने बस स्प्राइट शावन लिया लेकिन यह इतना ही नहीं है विप्श्रिम के बिना किस थरका कॉक्टेल और थोड़ी कैंडी कोई नुकसान नहीं पहुचाएगी ताडा मेरा मास्टरपीस तयार है तुम कितनी अच्छी प्रतियोगी हो लेकिन तुम्हारे कॉक्टेल बिल्कुल हेल्दी नहीं है और मार्गो को विटामिन की जर्वत है इसलिए कॉक्टेल जहां तक हो सके उप्योगी होना चाहिए सबजियों में विटामिन सबसे अधिक होते हैं तो क्यों ना सिर्प सबजी कॉक्टेल बनाया जाए देखो, सारी सबजियों को एक साथ मिला कर पीज देना है बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है मुझे यकीन है मार्गो को ये बहुत पसंद आएगा मुझे शक है मैं स्ट्राबेरी सिर्प के साथ अपना कॉक्टेल बनाना शुरू करूंगी मैं उन्हें एक गलास में डालूंगी ताकि ये तुरंट और अधिक सुन्दर हो जाए फिर इस प्राइट एक्सिल में जाएगा जिसे मैं हरे सिर्प की मदद से खोड़ा सजाऊंगी थिंग मुझे फिर से तुम्हारे मदद की जरुवत है मेरे लिए थोड़ी विप टिन चुराओ किसी दिन मैं इस थिंग को तोड़ दूँगी ये बहुत धरावना है हाँ और उसने मेरी क्रीम चुरा ली धन्य बाद तुमने सब ठीक किया और वे सिर्फ मजाग कर रहे हैं आखिरकार अब मैं कॉक्टेल पी क्रीम डालूंगी और बेशाक इसे गमी आईट से भी सजाओंगी मेरी राय में बहुत अच्छा त्यार हुआ है मारगो अब बताओ किसका कॉक्टेल सबसे स्वादिस्ट है वेंस्डे हमेशा की तरह सबसे औरिजनल पीच तुमने एक बहुती स्वादिस्ट कॉक्टेल त्यार किया है गमी कैंडी तो सोने पर सुहागा है खास करके आख दाणी, क्या आपने फिर से सबसियों का मिक्सर मेरे लिए त्यार किया है तुम्हें पता है, मैं इसे बरदास नहीं कर सकती यह खिनोना है और मेरी बहन फिर से कुछ कूल लेकर आई है चलो चक कर देखी किसका स्वाद कैसा है खमाल है रेवेका, तुमने फिर से जीत हासिल कर लिया हुरे, चिंता मत करो किसी दिन तुम भी लकी होगी इस बार स्वादिश पास्ता के साथ मुझे सर्प्राइस करो मेरे पास कुछ आईडियाज है दादी, सोमाद, यह खाना पकाने का समय है पास्ता, आसानी से, मेरी पोती के लिए पास्ता बनाने से आसान कुछ भी नहीं है क्या आप जानते हैं कि मुझे कैसे पता चलेगा कि बरतन में पानी गर्म है क्या थिंग मेरी मदद करेगी इसे कभी भी घर पर ना दो राएं क्योंकि इस थिंग को गर्मी बिल्कुल भी मैसूस नहीं होती है हाला कि यह अभी भी उसके लिए अच्छा नहीं है खरीद कर लाया वो पास्ता बोरिंग है मैं उन्हें खुद क्यों नहीं पकाती मेरे पास आटा है आच्छी हाँ अब सभी के पास आटा है गुस्सा मत करो दादी मैंने इसा जान बुचकर नहीं किया है अब हमें आटा गुनने की जरुवत है और इसके लिए हमें आटे में कचांडा मिलाना होगा और फिर इसे अच्छी से गुन्द लेना है अहां इस तरह से यह तयार हो गया अब आधार तयार है और आटे को रंग देने का समय है ताकि नूडल्स, रंगीन और चमकदार हो जाए आगे अब हमें एक विशेश मशीन में आटा रोल करना होगा और फिर इसे पास्ता की तरफ काट लेंगे तो मेरा रंगीन पास्ता जल्दी तयार हो जाएगा यहां तक कि स्टोर से खरीदी गई पास्ता को भी प्यार से पकाया जा सकता है हाला कि भाब के कारण मैं कुछ भी नहीं देख पा रही रेवेका क्या मैंने केचप जादा डाल दिया नहीं दादी आपने तीसे अभी तक खोला भी नहीं था मैं भी क्या करती रहती हूँ आह कितना भयानक है वेंस्टे देखो आम तरपर तुम इस तरह का तमासा पसंद करती हो रेवेका नैपकिन के लिए धन्यवाद मैं पास्ता बनाना जारी रख पाऊंगी पस मुझे नूडल्स में थोड़ा सौस डालना ही बचा है यह स्वादिश लग रहा है दादी आप बहुत अच्छा कर रही है स्वादिश लेकिन कितना बोरी क्या पास्ता को और दिल्चस बनाना चाहते हैं हम उन्हें काला रंग देना होगा हाँ इस तरह से दादी ने मुझे दिल्चस पाइडिया दिया है कैचप और आप के साथ मेरे हिस्से को डराबना क्यों न बनाया जाए आपको या आइडिया कैसा लगा यह बहुत डराबना है मैं वह नहीं खा पाऊंगी मेरे रंगिन पास्ता की बात ही कुछ और है मुझे उमीद है कि मारवो इसे पसंद करेगी वेंस जे क्या तुम डराणा बन करोगी खाना फिर से बहुत दिल्चस्प है लेकिन यहाँ कोई पास्ता नहीं है दादी लेकिन आपने कैचप के साथ क्लासिक पास्ता बनाया है यह बहुत स्वादिश्ट है तुम मेरी प्यारी बच्ची हो पता नहीं रेवेका फिर से क्या लेकर आई है मुझे उमीद है कि यह पास्ता ना किवल सुन्दर है बल्कि स्वादिश्ट भी है मैंने खास करके तुम्हारी लिए त्यार किया है रेवेका तुम फिर से जीत गई हो हुरे आज मैं लखी हूँ वेंस्डे मैं लगबग भूल गई मैं खास करके तुम्हारी लिक हेर पिल लाई थी मुझे लगता है तुम पर बहुत अच्छा लगेगा मैं ऐसी चीजों को नहीं पहनती इस बार मेरी लिए सीजर सलाथ त्यार करो आसान मैं सलाथ बना सकती हूँ मैं कोशिश करूँगी सीजर सलाथ के लिए सबसे जरूरी चीज सलाथ के पत्ते और चिकन है जाहिर है क्रुटोंस नहीं छोड़ना है जो वैसे मेरे लिए खाना बहुत मुश्किल है क्योंकि वे बहुत कड़े है और अधिक चीज क्यों नहीं ग्रेट करके मिलाए मुझे पता है कि मार्गो उसे पसंद करती है मैं मार्गो के लिए एक हरा भरा ट्रीट बनाऊंगी यह सीजर नहीं होगा लेकिन मुझे लगता है वो लंबे तनों पर मेरे खाने वाले फून को पसंद करेगी मैंने कितना प्यारा मेडग त्यार किया है आए देखे कि आपने इस बात क्या त्यार किया है रेविका, तुम वास्तो में कुछ अच्छा लिखा राई हो लेकिन इसका स्वाद सामानि साधरन सब्जियों की तरह ही है पर मैंने काफी मेनत की है यहाँ दादी स्वादिष सीजर सलाद बनाना जानती है और आज कोई अपवाद नहीं है, यह बहुत स्वादिष्ट है वेंस्डी, क्या यह ओलिप्स है? मुझे यह बिल्कुल पसंद नहीं है दादी, आपकी चीत पर बधाई आखिरकार, मैं कब से इसका इंजार कर रही थी?